ये जो स्क्रीन पर आप इच्छस देख रहे हैं न ये कोई जापान या यूरोप की ट्रेन नहीं है ये है हमारी भारत की पहली मेड इन इंडिया वंदे भारत स्लिपर ट्रेन और अब रिसेंटली हमारे रेल्वे मिनिस्टर अशुनी वैशनव जी ने वंदे भारत स्लिपर के इनोबेटिव कार बॉडी स्ट्रक्चर को इनगरेट किया है और इस अफसर पर वो काफी खुश नजर आए और यहां पर ये भी बताया गया है कि 6 महिनों के भीतर इन वंदे भारत स्लिपर ट्रेनों का ट्राइल भी शुरू किया जा सकता है तो अब पैसेंजर्स की जो आइड जनी है वो काफी अराम दायक बहतरीन कमफर टेबल के साथ पूरी होने वाली है तो अब भी एमल ने वंदे भारत स्लिपर ट्रेन के प्रोट्रोडाइब प्रोडाक्शन को शुरू कर दिया है वंदे भारत ट्रेन से एक सेल्फ प्रोपेल्ड ट्रेन से मौजूदा वंदे भारत ट्रेन से इस ट्रेन की तुलना किया जाए तो ये वंदे भारत स्लिपर ट्रेन काफी जादा सुपीरियर फीचर्स और साथ ही इसका जो इंटीरियर है वो काफी जादा लग्जीरियस डिजाइन किया गया है इस ट्रेन की टॉप स्पीड होगी 180 किलोमेटर प् देख लेते हैं modern passenger amenities, modern pantries, best in class interior with GFRP, glass fiber reinforced polymer panels, public announcement with visual information system, aerodynamic interior looks, special birth and toilet for differently abled, automatic interior passenger store, sensor based intercommunication door, fire safety, shower with hot water in first AC car, इस पंदेभार स्लिपर train में 16 coaches होंगे, modern pantries भी इस train में शामिल है, इस train में lighting उपर बर्द पर चड़ने के लिए सीडियां, और साथ ही रात में जो train के passage की light जलाई जाएगी वो भी काफी जादा unique और attractive होंगी, और इस train में जो जटके हैं वो तो आपको पता ही नहीं चलेंगे ये बिल्कुल जो जपान की bullet train में जो आराम दायक की feeling आती है, same इसी तरह की ये train होंगी, तो अब जल्द ही night journey का जो मज़ा है वो काफी जादा शांदार होगा, तो अब फाइनली railway minister आशनी वैशनोग जी ने बंदे भार स्लिपर train बर्जन के body structure का तो खुलासा करी दिया है और अब जल्द ही कुछी महीनों के भीतर इस train का prototype आप सभी के सामने होगा, इसलिए चल्दी से हमारे future tech channel को subscribe कर लिजी ताकि इसकी पहली तस्वीरे सबसे पहले आप हमारे channel पर देखें, आज के लिए बस इतना ही, अफिर मिलेंगे इसी तरह की और भी नहीं interesting news के साथ, till then good bye